हेलो एवरीवन, मैं आकांक्षा। आज मैं अपने इस वीडियो में आप लोगों को एक कहानी सुनाऊंगी जिसमें हम जानेंगे मशहूर साहित्यकार BhartenduHarishchandra जी की सच्चाई, ईमानदारी और सत्यनिष्ठा। एक बार भारतेंदु जी ने एक व्यक्ति से नाव खरीदी तो उसके कुछ पैसे उधार रह गए थे जो वह वक्त पर नहीं दे सके। उस व्यक्ति ने उनके खिलाफ केस कर दिया। सर सैयद अहमद खान इस मामले के जज थे। उन्होंने भारतेंदु से अकेले में पूछा कि नाव का वास्तविक मूल्य क्या था और असल में उसके कितने रुपए उधार रह गए थे। तब भारतेंदु जी ने कहा कि दावे में लिखा मूल्य सही है और उधार की राशि भी सही है। जज ने उनसे कहा, कुछ देर बाहर का हवा खाकर आए और फिर बताएं ताकि जल्द ही फैसला हो सके। अदालत के बाहर खड़े भारतेंदु के मित्र ने समझाया कि महाजन को कुछ दे दिलाकर मामले से छुटकारा पालो। सर सैयद अहमद खान ने सोचा, भारतेंदु ने शायद उनका संकेत नहीं समझा, इसलिए उन्होंने फिर पूछा, नाव का असल मूल्य क्या था? भारतेंदु जी ने स्पष्ट शब्दों में कहा, पैसों के लिए मैं अपना ईमान और सत्य का परित्याग नहीं कर सकता। भारतेंदु जी के सत्य और निष्ठा को देखकर सर सैयद खान दंग रह गए। वैसे ही हम जब अपने आसपास देखते हैं तो बहुत से ऐसे लोग मिलते हैं जिनकी बातों से आप उनकी सोच का अनुमान नहीं लगा सकते। ऐसा इसलिए कि अगर लोगों को भारतेंदु जी की तरह मौका मिल जाए तो लोग जल्दी से झूठ बोलकर सच को छिपा लेते हैं, लेकिन भारतेंदु जी ने ऐसा नहीं किया। मौका मिलने के बाद भी भारतेंदु जी अपनी सत्य, निष्ठा और ईमानदारी के साथ खड़े रहे। भारतेंदु जी का सच बोलना भी धरती को सुंदर बनाने का ही एक तरीका था।